Hello Friends, कैसे हैं आप सब। इधर कुछ दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी हमारे चैनल पर, इसके लिए मुझे खेद है। अब आगे से आपको डेली शाम को एक नई वीडियो देखने को मिलेगी। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अक्षांश और देशांतर के बारे में। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आपको बहुत कुछ जानने को भी मिलेगा, तो इसलिए आप लास्ट तक बने रहें। सो लेट्स बिगिन। तो आपको बता दें कि अक्षांश और देशांतर ये जो ये दोनों हैं, ये काल्पनिक रेखा होते हैं, जिसके द्वारा जो है वह कोण का निर्माण जो है वह होता है, जिससे हम दिशा, क्षेत्र और समय का जो है वह पता लगाते हैं। सबसे पहले है अक्षांश, Latitude. तो इसकी परि इसकी परिभाषा को जानते हैं। तो पृथ्वी के केंद्र पर विषुवत रेखा के सापेक्ष बनाए गए कोण को अक्षांश कहते हैं। मतलब इस जैसे हम इस इसको हम फिगर डायग्राम के द्वारा भी जो है इसे हम समझ सकते हैं। तो ये हो गया हमारा पृथ्वी और ये हमारा बीच में है यह जीरो डिग्री विषुवत रेखा, जिसे हम भूमध्य रेखा भी कहते हैं, तीन नाम से जाना जाता है। तो इसी की सहायता से जो है यहाँ पर यह पृथ्वी का केंद्र है, तो ये केंद्र से जो कोण बन रहा है विषुवत रेखा की सहायता से, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, तो इसी कोण को अक्षांश हम कहते हैं। यही कोण कहलाता है अक्षांश। अब आगे आगे है उत्तरी गोलार्ध में अक्षांश की संख्या नब्बे है, कुल जो है वह नब्बे है उत्तरी गोलार्ध में, और दक्षिणी गोलार्ध में भी अक्षांश की संख्या नब्बे है। तो इसे देखते हैं हम, डायग्राम यह है। तो ये हो गया बीच में हमारा जीरो डिग्री और ऊपर में हो गया हमारा उत्तरी गोलार्ध और नीचे कहलाएगा, नीचे का भाग कहलाएगा दक्षिणी गोलार्ध। तो ऊपरी गोलार्ध में भी नब्बे है, नब्बे जो है वह कुल जो है अक्षांश रे, अक्षांशीय रेखा जो है वह नब्बे होता है और नीचे में भी नब्बे ही होता है। अतः कुल अक्षांशों की संख्या नब्बे प्लस नब्बे और प्लस विषुवत रेखा होता है। विषुवत रेखा को जो है वह हम अक्षांश रेखा भी कह सकते हैं। तो टोटल हो जाएगा, कुल हो जाएगा टोटल एक सौ अस्सी प्लस एक, एक सौ इक्यासी। तो एक सौ इक्यासी ही जो है वह टोटल जो है वह अक्षांश की संख्या होता है। पूरे पृथ्वी में अक्षांश टोटल जो है वह एक सौ एक, एक सौ इक्यासी होता है। नेक्स्ट इसमें है पृथ्वी के दो अक्षांशों के बीच 111 किलोमीटर का अंतराल होता है। जो गैपिंग होता है वह 111 किलोमीटर का जो है वह गैपिंग होता है। दो जो है Latitude लाइन के बीच में 111 किलोमीटर का जो है वह गैपिंग देखा जाता है।
नेक्स्ट इसमें है दो अक्षांशों के बीच के क्षेत्र को कटिबंध कहते हैं, जोन। जोन होता है ना, जैसे RAILWAY का भी जोन आप लोगों ने सुना होगा, नॉर्थ, नॉर्थ जोन मतलब नॉर्थ जोन होता है, साउथ जोन होता है, east zone, west zone, central zone. तो उसी तरह से जो है वह अक्षांश के दो अक्षांश के बीच को क्षेत्र को भी जो है वह जोन कहा जाता है, कटिबंध। इसे हम इसमें जो है आता है उष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, ये हम लोग आगे जो है इस, इसे हम जानेंगे कि यह क्या होता है। इसके बहुत सारे प्रकार हैं जोन के। और लास्ट पॉइंट इसमें है, यह दिशा तथा क्षेत्र का निर्धारण करता है। माने इससे जो है हम दिशा और क्षेत्र का जो है वह इसे हम पता लगाते हैं कि वह जो, वह जो एरिया है, वह जगह है, वह किस डायरेक्शन में है और वह कैसा है, ठंडा है, गर्म है या दोनों है, ठंडा गर्म दोनों, जिसे शीतोष्ण, शीतोष्ण कहा जाता है, शीतोष्ण क्षेत्र। तो ये था अक्षांश के बारे में कंप्लीट जानकारी। अब है दूसरा देशांतर, Longitude इंग्लिश में जिसे कहते हैं। तो इसका डिफिनेशन है, सबसे पहले डिफिनेशन ही आएगा। तो यह दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा होती है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव होता है, और नॉर्थ पोल और साउथ पोल, तो उसी के मिलाने वाली जो रेखा है इसी, इसको ही हम कहते हैं देशांतर। डायग्राम के द्वारा भी इसे हम देख सकते हैं। ये हो गया हमारा, ये सपोज ये हो गया हमारा पृथ्वी है और बीच में हमारा हो गया जीरो डिग्री हमने मान लिया। तो इसी, इसी से जो भी हमारा बन रहा है उत्तरी ध्रुव और ये लाइन हम देख रहे हैं उत्तरी ध्रुव से निकल रहा है दक्षिणी ध्रुव में, दक्षिणी ध्रुव जा, जाके मिल रहा है, और इधर से भी जो है लाइन हमारा उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव मिल रहा है। माने दोनों तरफ हम देख रहे हैं कि उत्तरी ध्रुव से शुरू हो रहा है वह दक्षिणी ध्रुव में मिल रहा है। तो इसी तरह के रेखा को ही कहा जाता है देशांतर। और इससे समय का निर्धारण होता है, जबकि हमने जाना कि अक्षांश में कि उससे दिशा और क्षेत्र का जो है वह निर्धारण होता है। इससे, इससे, इससे समय का निर्धारण, इससे समय निकाला जाता है। आगे हम लोग जानेंगे समय निकालने की विधि। अब नेक्स्ट इसमें पॉइंट आता है, दो देशांतरों के बीच के जगह को गोरे कहते हैं। इसको इंग्लिश में भी गोरे कहा जाता है, जी ओ आर ई, गोरे। नेक्स्ट पॉइंट इसमें है, ध्रुवों पर दो देशांतरों के बीच की दूरी जीरो किलोमीटर, जबकि विषुवत रेखा पर अधिकतम दूरी एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन दो किलोमीटर होता है। माने हम अगर दो देशांतर ध्रुवों पर अगर दो देशांतर के बीच की दूरी के है जीरो किलोमीटर, तो डायग्राम से भी इसे हम समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर उत्तर, यहाँ पर ध्रुव पर ही जैसे यहाँ से शुरू हुआ हमारा, नीचे से शुरू हुआ और ये यहाँ पर मिल गया, और इधर से भी जो है एक जो है देशांतर, देशांतर रेखा इधर से शुरू हुआ और यहाँ पर ध्रुव पर ही आकर के दोनों मिल गया। तो दोनों के बीच में तो कोई जो है गैपिंग नहीं रहा, इसलिए जो है यहाँ पर जीरो किलोमीटर होता है। इसलिए ही कहा जाता है कि दो देशांतरों के बीच का जो है वह दूरी होता है वह जीरो किलोमीटर होता है। दोनों जो है एक ही जगह पर जो है वह आकर के मिल जाता है, इसलिए।
और जबकि अगर हम विषुवत रेखा पर अधिकतम दूरी अगर बात करेंगे, विषुवत रेखा ये हो, हो गया हमारा विषुवत रेखा बीच में जीरो डिग्री जिसे कहते हैं, तो इससे अगर हम अक्षांश रेखा का अगर बात करें, सॉरी देशांतर रेखा का अगर बात करते हैं तो वो होता है एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन दो किलोमीटर। जैसे इसके इसके बीच में भी जो होगा वो एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन दो किलोमीटर होगा। अगर यहाँ यहाँ इस ये, ये दो देशांतर का भी अगर हम बात करेंगे तो जो है होगा वो होगा एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन दो किलोमीटर होगा। आगे बढ़ते हैं अब कुल देशांतरों की संख्या वो होता है 180 प्लस 180, मतलब ये हो, हो गया एक तरफ का हमारा पूर्वी पूर्वी गोलार्ध हो गया 180 और एक हो गया हमारा दक्षिणी गोलार्ध। एक पूर्वी गोलार्ध का 180 हो गया देशांतर रेखा की संख्या, और एक 180 जो इधर है 180 हो गया एक, एक हमारा पश्चिमी गोलार्ध का। तो यही कुल मिला करके होता है देशांतर की संख्या 360। दोनों तरफ यहाँ बराबर होते हैं। जैसे यहाँ पर भी हमारा अक्षांश का भी रेखा अगर हम उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध के करते हैं बात 90 और 90 होता है, तो उसी तरह से देशांतर की संख्या भी पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में 180 और 180 जो है वह देखा जाता है। आगे इसमें 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। जो सबसे लास्ट में जो हमारा बनता है 180 डिग्री देशांतर, उस, उसको कहा जाता है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, इंटरनेशनल डेट लाइन। और जबकि जीरो डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा जो है कहते हैं। जो बीच में जीरो डिग्री जो गया है उसको जो है वह अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा, इंटरनेशनल टाइम लाइन बोला जाता है। अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा का और भी अन्य नाम है, जैसे इसे हम कहते हैं ग्रीनविच रेखा, मध्याह्न रेखा या याम उत्तर रेखा भी बोला जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, लेकिन इसके बहुत सारे नाम है, ध्यान रखेंगे हम इसको। तो ग्रीनविच जो रेखा है वह जो दो जीरो डिग्री देशांतर है वह ग्रीनविच लंदन से गुजरती है। आगे इसमें है और लास्ट पॉइंट इसमें है, ग्रीनविच से पूरे विश्व का समय निर्धारित होता है। ग्रीनविच जो जगह है लंदन में, उसे पूरा जो है विश्व का समय उसी से ही जो है डिसाइड किया जाता है कि कहाँ पर कितना समय जो है वह वह हो रहा है। अतः जीरो डिग्री देशांतर पर हुए समय को ग्रीनविच माध्य समय, जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में ग्रीनविच मीन टाइम, GMT आप लोगों ने सुना होगा, विश्व समय, और एक और नाम है जुलूस समय भी जो है कहा जाता है। अब देखते हैं समय ज्ञात करने की विधि, आखिर किसी भी जगह का समय कैसे निकाला जाता है। जैसा कि हमें पता है कि पृथ्वी को एक चक्कर यानी 360 डिग्री पूरा करने में 24 घंटे का समय लगता है, तो इसी से जो है 24 घंटा लगता है, तो इसको हम मिनट में जो है 60 से गुना करके मिनट में बदल सकते हैं, तो हो जाएगा 24 इंटू साठ, चौबीस गुने साठ, तो एक डिग्री में अब हमारा, एक डिग्री में हमारा निकलेगा चौबीस गुने साठ बटे तीन सौ साठ होगा, और जो कि बराबर होगा, जो कि आएगा कट करके चार मिनट। तो इसे हम, तो एक डिग्री में हमारा निकला चार मिनट। एक डिग्री का जो होता है, एक डिग्री का जो वैल्यू होता है वह चार मिनट होता है। और पंद्रह, और इसी से हम पंद्रह डिग्री का फिर निकाल लेंगे, तो पंद्रह डिग्री का भी निकल जाएगा। जब एक डिग्री निकल गया हमारा तो, तो हो जाएगा पंद्रह गुने चार हो जाएगा साठ मिनट। साठ मिनट इसको हम जो है एक घंटा भी लिख सकते हैं, एक, एक घंटा के बराबर हो गया ये साठ मिनट। तो ये जो है पंद्रह डिग्री हम निकाले तो आगे जो है फार्मूला में इसका जो है वो हमें इसका जो है काम आएगा ये। तो घंटा का घंटा का अंतर बराबर होता है, फार्मूला होता है देशांतर का अंतर बटे पंद्रह डिग्री। किसी भी दो जगह का जो है आगे हम क्वेश्चन देखेंगे, दो जगह दिया हुआ रहेगा और एक जगह का दो, दो का देशांतर दिया हुआ रहेगा, एक जगह का समय दिया हुआ रहेगा, तो दूसरे का, दूसरे जगह का समय जो है वह निकालने के लिए कहेगा क्वेश्चन में। तो इसी के लिए यह फार्मूला है, घंटा का अंतर बराबर देशांतर का अंतर बटे पंद्रह डिग्री है। और कुछ रूल हैं जो है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, समय जो भी निकालने के लिए होता है, समय निकालने वाला क्वेश्चन में जो है उसी के लिए रूल है, दो दो रूल है। तो पहला रूल है दोनों जगह दाएं और जब होंगे, आगे हम समझेंगे जो है, आगे जो है रूल हमको समझ में आ जाएगा, जब हम क्वेश्चन देखेंगे तो उससे हमें क्लियर हो जाएगा। तो पहला रूल है कि दोनों जगह दाएं ओर अगर होंगे, पृथ्वी के अगर दाएं साइड में होंगे तो अंतर जो है वह जुटेगा, और जबकि अगर बाएं और दोनों अगर बाएं ओर होंगे तो अंतर जो है वह घटता है, माइनस होता है, वह जो है उसमें टाइम में जो है वह माइनस हो जाएगा, और जब अगर दाएं ओर रहेगा तो प्लस होगा। और सेकंड है एक जगह दाएं ओर तथा दूसरी ओर बाएं ओर होने पर, एक जगह दाएं तरफ है और दूसरी ओर बाएं ओर होने पर जो है अंतर जो है वह घटता है। जो घंटा का अंतर, अंतर कहने का मतलब है घंटा का अंतर, घंटा का अंतर जो है वह घट जाता है समय में। चलिए लेते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, जापान का ओसाका 135 डिग्री पूर्वी देशांतर पर है, जबकि भारत का शहर पुणे 75 डिग्री पूर्वी देशांतर पर है। तो यदि पुणे में सुबह के 10 बजे हैं तो ओसाका का समय ज्ञात करें, ऐसा जो है यह क्वेश्चन में कह रहा है। तो सबसे पहले हम डायग्राम बनाएंगे, डायग्राम हम बनाएंगे, इससे फिर हम जो है इसके बाद हमें जो है क्लियर हो जाएगा कि कैसे फिर। तो ये हो गया, ये पृथ्वी है, बीच में हमने ले लिया जीरो डिग्री, बीच में हमारा है जीरो डिग्री, और कह रहा है कि पूर्वी देशांतर एक सौ, एक सौ पैंतीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर है जापान का ओसाका। तो इधर पूरब होगा, पूर्वी देशांतर इधर ही होगा, इधर पूर्व है, इधर पश्चिम होता है। तो यही हो गया क्या, ये हो गया एक सौ पैंतीस डिग्री जापान का ओसाका। और भारत का शहर पुणे बोल रहा है वह पचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर पर है, यह भी जो है वह पूर्वी देशांतर में ही है पचहत्तर डिग्री। तो यहाँ पर होगा हमारा पचहत्तर डिग्री, इधर कर देते हैं जीरो डिग्री, ये हमारा यहाँ पर हो जाएगा ये हो जाएगा पचहत्तर डिग्री, तो ये भी पूर्व में ही है। तो फिर आगे कह रहा है कि पुणे में सुबह के दस बजे हैं, तो ओसाका का समय ज्ञात करें। तो इसके लिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये डायग्राम हो गया, क्लियर है डायग्राम से भी, डायग्राम इस तरह से होगा। तो हम निकालेंगे सबसे पहले घंटा का अंतर। इसको सॉल्व करने के लिए हमें घंटा का अंतर निकालना होगा, उसके बाद ही जो है यह हमें निकलेगा, उसके बाद ही यह सॉल्व होगा, समय पता चलेगा कि कितना जो है वह ओसाका का समय कितना होगा। तो घंटा का अंतर बराबर हो जाएगा, घंटा का अंतर, घंटा का अंतर बराबर होगा देशांतर का अंतर, फॉर्मूला है घंटा का अंतर बराबर देशांतर का अंतर बटे पंद्रह डिग्री। तो देशांतर का अंतर हम निकालेंगे, एक सौ पैंतीस में से घटेगा हमारा पचहत्तर डिग्री घटेगा बटे पंद्रह डिग्री, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा घट करके, ये हो जाएगा घट, घटने के बाद होगा पच्चीस और पैंतीस साठ, साठ बटे पंद्रह, यानी कि चार डिग्री हो जाएगा, चार, चार घंटा होगा, चार आवर। तो पूरा घट करके और कटने के बाद आएगा चार घंटा। तो हम अब निकाल सकते हैं, अतः जो है हमारा हो जाएगा, इसलिए जो है ओसाका का समय, ओसाका का समय या अतः लिख देते हैं, अतः ओसाका का समय हो जाएगा, अतः ओसाका का समय अब निकल जाएगा, ओसाका का समय बराबर होगा हमारा, ओसाका का समय बराबर होगा, यहाँ पर ओसाका का समय हो जाएगा। ये भी जो है दोनों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों जो जगह है, स्थान है, वह जो है बाएं दाईं ओर ही है। तो दाईं ओर होने पर हमें क्या जाना है, रूल में है कि दाईं ओर होने पर घंटा का जो अंतर है वह अंतर जो है वह जुटता है, तो इसलिए चार घंटा जो है पुणे के, पुणे के समय में जुट जाएगा। पुणे का समय है दस बज रहा है, दस ए एम सुबह का जो है दस बजा है तो ए एम होगा, ए एम, और उसमें जुड़ जाएगा चार घंटा, तो ये हमारा ये हो जाएगा दो बजेगा, दोपहर का दो बजेगा। जापान के ओसाका में दोपहर का दो बजेगा, समय हमारा निकल गया। अब एक और क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि मिस्र का काहिरा, मिस्र का काहिरा तीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर है, जबकि गिनी, गिनी मत, गिनी का मतलब यहाँ पर है पापुआ न्यू गिनी से, जो ऑस्ट्रेलिया के पास हमारा देश है, तो उसी की बात हो रही है यहाँ पे, जबकि गिनी देश पचहत्तर डिग्री पश्चिमी देशांतर पर है। तो यदि काहिरा, यदि काहिरा में दोपहर के दो बजे हैं तो गिनी का समय ज्ञात करें। तो हम भी सेम उसी तरह से स्टेप लेंगे इसे भी सॉल्व करने के लिए। सबसे पहले डायग्राम को बनाएंगे हम, बीच में हम लेंगे जीरो डिग्री, बीच में ये हमारा जीरो डिग्री देशांतर होगा, जीरो डिग्री Longitude। फिर यहाँ क्वेश्चन का रहा है, क्वेश्चन के अनुसार हम चलेंगे। तीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर बोल रहा है, मिस्र का काहिरा तीस डिग्री पूर्वी देशांतर पर है, तो इधर होगा, पूर्व इधर है, इधर है, ये तीस डिग्री हो जाएगा। और आगे कह रहा है जबकि गिनी देश पचहत्तर डिग्री पश्चिमी देशांतर पर है, तो ये हमारा पश्चिमी हो जाएगा, वेस्ट, पश्चिमी देशांतर इधर होगा पचहत्तर डिग्री। तो दोनों को हमने यहाँ पर लोकेट कर दिया। अब आगे हम समय निकालेंगे, अब हम अब आगे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे सॉल्व घंटा का अंतर निकालेंगे। समय निकालने के लिए हमें घंटा का अंतर निकालना होगा। तो घंटा का अंतर बराबर हो जाएगा, घंटा का अंतर बराबर होगा, घंटा का अंतर बराबर पचहत्तर डिग्री, पचहत्तर डिग्री माइनस तीस डिग्री बटे पंद्रह डिग्री। तो ये आ जाएगा कट करके, ये कट करके आएगा हमारा तीन घंटा, तीन घंटा आ जाएगा। अब हम निकाल सकते हैं, अब आराम से घंटा का अंतर निकल गया। अब हम निकालेंगे गिनी का समय। तो गिनी का समय निकालने के लिए अतः गिनी का समय हो जाएगा, तो, तो गिनी का समय बराबर हो जाएगा हमारा। तो गिनी का समय निकालने के लिए हम देखेंगे कि एक बाईं ओर है, हम डायरेक्शन को अब देखेंगे, तो एक बाईं ओर है और एक दाईं ओर है। तो एक बाईं ओर तथा दूसरी दाईं ओर होने पर अंतर जो है वह घंटा का अंतर घटता है आपस में, इसलिए यहाँ पर भी जो है वह जो है घंटा का अंतर घट जाएगा। जो काहिरा का जो समय है उसमें घंटा जो है, घंटा का अंतर जो हमने निकाला है अंतर, अंतर घट जाएगा। तो दोपहर के दो बजे हैं, यानी कि टू पी एम, दो पी एम माइनस हो जाएगा हमारा तीन घंटा, तो आ जाएगा हमारा ग्यारह ए एम, यानी कि सुबह के ग्यारह बजेंगे गिनी, गिनी में जो है वो सुबह का ग्यारह बजेगा, अगर दो काहिरा में दोपहर का दो जब बजता है तब। ये हमने जाना अक्षांश, देशांतर और समय निकालने निकालने की विधि के बारे में। इससे संबंधित अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो CMENT में लिखकर बताएं। उम्मीद करता हूं आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ भी फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।